रिवियू जाता है जो नियमित जाच प्रक्रिया के दौरान संबंधिता देश पारित करते समय उपलब्ध नहीं था या किन ही कार्णों से प्रस्तुत नहीं किया जा सका था परंतु जिससे मामले की मूल प्रकृती ही बदल जाती हो तो ऐसे स्थिती में राश्ट्रपती स्वेच्छा स अथवा अन्य किसी आधार पर किसी आदेश का पुनर्विलोकन रविव कर सकते है इस संबंध में उपबंधिया है कि इन नियम के अंतरगत राश्ट्रपती के दवारा कोई भी दंड तब तक नहीं दिया जा सकता है जब तक संबंध त्रेल सेवक को प्रस्तावित सजा के विरुध प्रतिवेदन देने का अवसर्न प्रदान किया गया हो अथवा नियमो के अनुसार दीर्घ दंड दिये जाने वाले आदेश के तहत दिये गए लगू दंड को बढ़ा कर दीर्घ दंड दिये जाने की संभावना होने पे नियम नो के अंतरगत नियम 14 की परस्थि प्रतिया ना होने पर विस्त्रित अनुशासनिक जाच न कर ली गई हो अथवा आवश्यक हो वहां संगी अलोक सेवा आयोकी परामर्ष न ली गई हो। समय सीमा निर्धारत की गई है एक यदी अपील के स्तर पर दी गई सजा को बढ़ाना हो तो च्छ महीने और दो यदी सजा को कर्मचारी के पक्ष में घटना हो तो एक वर्ष परंतु राश्ट्रपती, रेलवेबोर्ट तथा महा प्रबंधक बिना किसी समय सीमा के रिवीजन प्रतिवेदन पर विचार करके आदेश पारत कर सकते हैं